Welcome to my YouTube channel आज हम सीखने वाले हैं कि हम किस तरह से किसी भी YouTube channel का URL कस्टमाईज कर सकते हैं इसके लिए आपके पास सबसे पहले minimum 100 subscriber होना जरूरी है otherwise आप अपने YouTube channel के URL को कस्टम नहीं कर सकते हैं तो हम देखते हैं आज कि किस तरह से हम YouTube channel का URL कैसे चेंज कर सकते हैं तो यहां पर हमें सबसे पहले यहां YouTube open करना है YouTube open करने के बाद यहां हमें Your channel पे क्लिक करना है Your channel पे क्लिक करने के बाद आपको यहां से Settings में जाना है जैसे ही आप Settings में जाएंगे यहां आपको दिखेगा View Advanced Settings इसके बाद आप यहां देख पा रहे हैं You are eligible for a custom URL claim here मतलब कि हम URL को customize करने के eligible हैं यानि हमारे पास 100 से ज्यादा सबस्क्राइबर हो चुका है तो हम यहां claim करते हैं यहां क्लिक करेंगे जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पर हमारे पास आ गया youtube.com slash c knowledge of इतना channel का नाम आ गया अब हम चाहें तो यहां से कुछ भी चीज add कर सकते हैं कुछ character हम add कर सकते हैं add करने के बाद हमें इसका जैसे हमने add कर दिया जैसे हमने यह add कर दिया अब यह हमारा custom URL का जो है यह URL का नाम आ जाएगा knowledge of by ratio saying इस तरह से तो यहां से क्या होगा I have read and agree the custom URL इस पर हम क्लिक करेंगे और यहां से हम अपना URL change कर सकते हैं change करने के बाद यह हमारा YouTube का URL दिखेगा यहां अगर हम confirm करते हैं तो यह final हमारा हो जाएगा ध्यान रहे कि यह URL किसी और का नहीं होगा अगर किसी और का होता तो आपर green sign नहीं आता तो यहां से हम custom URL कर सकते हैं अब यहां confirm choice जैसे हम confirm choice पे क्लिक करेंगे यह हमारा URL change हो गया इस तरह से हम अपने channel का URL change कर सकते हैं change करने के बाद यह हमारा यह final हो गया इस तरह से आज की वीडियो में हमने सिखा कि हम क्यासे अपने YouTube के URL को change कर सकते हैं थैंक्यू थैंक्यू सो मच प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल for more videos and updates thank you